Hi everyone, कैसे हो आप सभी लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। मैं हूं Rahul Jaiswal एंड स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर हमारे यूट्यूब चैनल jrtutorials में। फ्रेंड्स, आज अगेन आपके सामने मोस्ट इंपॉर्टेंट Geography का lecture video लेकर आ गया हूं दोस्तों, जिसमें आज हम लोग पढ़ने वाले हमारे नाइन्थ स्टैंडर्ड के लिए Geography सब्जेक्ट का जो हमारा चैप्टर की हमने शुरुआत की थी दोस्तों, जिसका नाम है चैप्टर नंबर 2 endogenic Movement. आज हम इस चैप्टर का लेक्चर नंबर 3 आपके लिए लेकर आ गए हैं, जो कि अगेन एक बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट lecture video होने वाला है। तो आपको मैं याद दिला दूं दोस्तों कि इसके पहले का जो लेक्चर था, lecture number 2 was the one of the most important lecture of this chapter, जिसमें हमने डिस्कस किया था आपके लिए कि जो स्लो मूवमेंट होता है, यानी कि जो धीरे धीरे हमारी जो जमीन होती है, जो क्रस्ट होता है, वो कैसे धीरे धीरे सरकता है। तो स्लो मूवमेंट से क्या क्या चीजें होती हैं वो हमने देखा था, जिसमें हमने डिस्कस किया था कि किस प्रकार से हमारा माउंटेन बिल्डिंग्स होता है, यानी कॉन्टिनेंट्स बिल्डिंग्स होते हैं। फिर हमने देखा था फोल्ड माउंटेन देखा था, हमने देखा था ब्लॉक माउंटेन, फिर रिफ्ट वैली देखा था। ये सब चीज हमने कवर किया था। और आज जो है दोस्तों, आज के इस लेक्चर में हम डिस्कस करने वाले हैं कि सडन मूवमेंट से क्या होता है। बहुत ही छोटा टॉपिक है, कुछ ज्यादा इसमें है नहीं, लेकिन सडन मूवमेंट एग्जैक्टली क्या होता है उसके बारे में डिस्कस करेंगे। एंड सीधा फिर उसके बाद आपको लेके चलेंगे यहाँ पे सडन मूवमेंट के अंदर जो बहुत ही इंपॉर्टेंट चीजें आ जाती हैं। जैसे कि आपको पता है सडन मूवमेंट्स है तो छोटा टॉपिक, लेकिन इसके अंदर डीप में घुसोगे तो there are so many topics. तो सडन मूवमेंट के अंदर सबसे पहला चीज क्या होता है, अर्थक्वेक। अर्थक्वेक कैसे आता है, ये सभी चीज हम डिस्कस करेंगे आज के इस वीडियो में। इसीलिए ये वीडियो बहुत ही ज्यादा इंटरेस्टिंग एंड इंपॉर्टेंट होने वाला है, तो वीडियो को एंड तक जरूर से देख लीजिएगा। तो चलिए शुरुआत करते हैं। लेकिन एक और चीज बता दूं आपको कि आप लोग के लिए साइंस, मैथ्स, हिस्ट्री वगैरह के जितने भी लेक्चर्स है यार, हर चीज अपलोड करके रखे हुए हमने प्लेलिस्ट के अंदर, तो प्लीज जाइए प्लेलिस्ट को देखिए और जो भी चैप्टर्स, जो भी लेक्चर्स चाहिए आपको वहां पे अवेलेबल ऑलरेडी है, बस आपको देखना है और अच्छे से प्यार से देख के शेयर कर देना है। ठीक है दोस्तों, तो प्लीज ये चीज कर लेना। इसके अलावा जो सेकंड चैनल हमारा जिसका नाम है जे आर टॉक्स, उसको भी देख लेना, करियर गाइडेंस के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। और अगर आप इंस्टाग्राम पे अभी तक हमें फॉलो नहीं करते हो तो फटाफट से कर लीजिएगा, आप लोग को लिंक उसका डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। चलो शुरुआत करते हैं। तो सबसे पहला चीज जो आज हम डिस्कस करेंगे वो है दोस्तों हमारा सडन मूवमेंट। याद होगा दोस्तों कि जब पहला लेक्चर था, जब मैं आपको इंट्रोडक्शन वाली चीजें सब बता रहा था इस चैप्टर के बारे में, तो उसमें मैंने आपको एक चीज बोला था कि सडन मूवमेंट मतलब क्या होता है कि कोई भी चीज जब अचानक से होती है, कोई भी चीज जब अचानक से होती है और थोड़ी फास्ट होती है तो उसको हम लोग सडन मूवमेंट होते हैं। जैसे कि मैंने पेन उछाल के फेंका, फिर पकड़ लिया, तो ये सडनली हुआ। लेकिन अगर यही पेन इतने धीरे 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 ऊपर जाता ऊपर जाता एंड फिर मेरे हाथ में धीरे से नीचे आता, तो ये क्या होता, स्लो मूवमेंट होता। तो स्लो मूवमेंट में क्या क्या चीजें हुई थी, माउंटेन का फॉर्मेशन हुआ था, ब्लॉक माउंटेन का फॉर्मेशन हुआ था, रिफ्ट वैली का फॉर्मेशन हुआ था, जो कि हमने लेक्चर नंबर 2 में डिस्कस कर लिया ऑलरेडी। और आज हमारा सडन मूवमेंट है, यानी अचानक से होने वाले मूवमेंट जमीन के अंदर होते हैं, तो वो क्या करते हैं, अर्थक्वेक करते हैं ना यार। तो और भी बहुत सारी चीजें हैं, टेंशन मत लो, सब पढ़ेंगे। तो सबसे पहले इसके बारे में थोड़ा सा बताऊंगा कि सडन मूवमेंट मतलब, जैसा कि मैंने आपको बोल दिया कि कोई भी चीज जब अचानक से मूव होती है तो उसको सडन मूवमेंट बोलते हैं। और एक और चीज ये है कि आपको मैं एक चीज बता दूं कि earthquake is one of the most important, या फिर आप बोल सकते हो one of the most important reason of a sudden movement.
अर्थक्वेक, ठीक है ना। अर्थक्वेक जो होता है ये सबसे बड़ा एक तरीके से सडन मूवमेंट का कॉज है जो कि होता है एंड जिसके वजह से बहुत ज्यादा तबाही एंड बहुत ज्यादा नुकसान भी लोगों को पहुंचता है। यार अर्थक्वेक एक ऐसा चीज है जो आपने शायद बहुत पहले बचपन से ही पढ़ा होगा, आप नाइन्थ में आ चुके हो, आप यार पांचवी छठवीं में भी अगर आप थोड़ा सा दिमाग लगाओगे और पीछे चले जाओगे, फ्लैशबैक में चले जाओगे, तो आपको हर चीज समझ में आएगा कि अर्थक्वेक क्यों होता है। लेकिन वही सब चीज आपको दिया हुआ है थोड़ा सा डिटेल में, तो थोड़ा सा हम समझने की कोशिश करेंगे ज्योग्राफिकल पॉइंट ऑफ व्यू, ठीक है। तो इसको थोड़ा सा ध्यान से देखना। और ये होता क्यों है, सबसे पहली बात अर्थ के अंदर भी क्या होते हैं, क्रस्ट होते हैं। जैसे आपने इसके पहले अगर एट्थ में अगर ध्यान दिया होगा, interior movement of the earth कुछ एक चैप्टर का नाम है, तो उसमें आपने देखा होगा कि तीन लेयर्स होते हैं, क्रस्ट होता है, फिर उसके बाद मेंटल होता है, फिर कोर होता है। तो ये तीन लेयर्स जो होते हैं वो कहीं ना कहीं क्या होते हैं, जब भी डिस्टर्बेंस कुछ भी आती है, जब भी कोई इंटरनल एनर्जी अंदर होती है जिसके वजह से कुछ चीजें जब डिस्टर्ब हो जाती है, तो वो क्या होता है, शॉक्स या फिर वेव्स के फॉर्म में अंदर जो है क्रिएशन होता है, मूवमेंट हो जाता है वेव्स के फॉर्म में। तो जैसे वो वेव्स के फॉर्म में जब मूवमेंट हो जाएगा तो कहीं ना कहीं क्या करेगा, जब उसके ऊपर का जो लेयर है यानी क्रस्ट का जो लेयर है उसमें भी एक तरीके से क्या हो जाएगा, सडन शॉक आ जाएगा, झटका आ जाएगा, जिसके ऊपर यानी कि ये क्रस्ट था, ठीक है ना, तो क्रस्ट के ऊपर जब झटका आ जाएगा तो इसके ऊपर अगर एक बहुत बड़ी बिल्डिंग भी खड़ी है समझ लो, तो वो भी क्या हो जाएगी, शेक करेगी। एंड शेक करेगी तो ऑब्वियसली उसके पिलर अगर मजबूत रहेंगे बहुत ज्यादा, फाउंडेशन न्यू जो बोलते हैं ना हम लोग फाउंडेशन, वो मजबूत रहेगा तो बिल्डिंग जल्दी नहीं गिरेगा, लेकिन कमजोर बिल्डिंग रहेगा तो फटाफट टूट के गिर जाएगा और लोग की उसमें जान भी जा सकती है। ऐसा देखा भी गया है अक्सर और हमने बहुत ऐसे केसेस सुने यार इंडिया में भी और बाहर देश में भी, ठीक है दोस्तों। तो ये चीज आपको उम्मीद करता हूँ समझ में आ गया होगा। तो ऐसे जो सडन मूवमेंट्स होते हैं, जैसे कि सबसे बेस्ट एग्जाम्पल उसमें होता है अर्थक्वेक का, और एक और एग्जाम्पल मेंशन करूंगा मैं वॉल्केनिक इरप्शन। ज्वालामुखी कभी बोल के नहीं आता कि मैं फट रहा हूं या फिर धीरे धीरे नहीं आएगा, आ रहा है आ रहा है आ रहा है आ रहा है, समझ लो ये पहाड़ है आपका, तो ज्वालामुखी का जो लावा है यहाँ है, आ रहा है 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 आ रहा है, फिर यहाँ तक आने के बाद फिर फट रहा है। नहीं तो आपको पता जब चलेगा तो आप यहीं पे उसको रोक नहीं लोगे क्या? मतलब रोकना तो इंपॉसिबल जैसा है हमारे ह्यूमन बींग्स के लिए, हम तो उसके सामने छोटे ही है, रोकना तो एक इंपॉसिबल है, but due to some various type of technology is there तो हम लोग शायद कंट्रोल कर पाए या फिर उसके लॉस को कंट्रोल कर पाए। लेकिन यार क्या ये स्लो आता है क्या? नहीं, ये फास्ट आता है। जब भी आना होगा तो ये बहुत ही फास्ट आ जाएगा और ये ज्वालामुखी जो है फटके बाहर जो है ये गिरेगा। समझ में आ रहा है? तो इसीलिए वॉल्केनिक इरप्शन को और अर्थक्वेक को, ये दो चीज को सबसे ज्यादा हमारे सडन चेंजेस के अंदर या फिर सडन मूवमेंट्स के अंदर माना जाता है। तो हम इसको धीरे धीरे पढ़ेंगे और सबसे बेस्ट तरीका है अर्थक्वेक को पढ़ने का, जो हमारा पहला टॉपिक है मैं आपको बताऊंगा, मैं आपको जस्ट अभी बता रहा हूं, पर आप एक सेकंड के लिए होल्ड कीजिए क्योंकि मैं इसको अभी रफ करता हूं, ठीक है। ठीक है, इसका काम खत्म। अभी मैं मेन हेडिंग डालता हूं जो कि हम लोग को सबसे पहले आज, आज क्या मतलब आज यही पूरा पढ़ेंगे हम लोग, अर्थक्वेक के बारे में ही पढ़ने वाले हैं, क्यों होता है, कैसे होता है। थोड़ा सा ध्यान से देखना, अर्थक्वेक, ठीक है, हिंदी में बोलो तो भूकंप, भूकंप आता है ना, भूकंप आ गया, ठीक है, समझ लो। अब ये जो चीजें हैं थोड़ा समझो पहले कि एक एग्जांपल देता हूं आपको, जैसे कि आप कभी रेलवे प्लेटफॉर्म पे गए होंगे, रेलवे स्टेशन पे गए होंगे, तो जब रेलवे स्टेशन पे जाते हो और आप प्लेटफॉर्म पे खड़े हो और बहुत ही तेजी से कोई अगर एक्सप्रेस जो गाड़ी होती है फास्ट जाती है ना बहुत ही तेजी से, एक्सप्रेस गाड़ी या फिर कोई माल गाड़ी बहुत तेजी से जाती है, तो जब आपके बाजू से जब वो गुजर के जाती है तो आपका जो प्लेटफॉर्म होता है ना जहां पे आप खड़े हो पूरा वाइब्रेट हो जाता है, आपने देखा होगा, ठीक है ना। अगर आप ऐसे स्टेशन से बिलोंग करते हो जहां से वो मालगाड़ी या फिर कोई फास्ट एक्सप्रेस ट्रेन एकदम फास्ट में निकलती है ना, तो आपको पता चलेगा। क्योंकि जय जहां पे मैं आ, रहता हूं ना दोस्तों, महाराष्ट्र के अंदर, मुंबई के अंदर, तो वो भी एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहां पे भी हम लोग जाते थे लोकल ट्रेन को पकड़ने के लिए। आपको पता है मुंबई लोकल्स चलती है, तो मुंबई लोकल्स को जब पकड़ने के लिए जाते हैं तो मुंबई लोकल जो स्टेशन होता है ना, वो स्टेशन में एक्सप्रेस ट्रेन जो है ना बहुत कम रुकती है, क्योंकि वो लोकल्स के लिए होता है। तो वो क्या होती है कि जब भी कोई एक्सप्रेस ट्रेन वहां से गुजरती है तो बहुत ही फास्ट निकलती है, जो रेलवे पटरी होती है उससे बहुत फास्ट निकलती है। तो और वो इतनी हैवी ट्रेन होती है, आपको पता है कि यार कोई ट्रेन, एक्सप्रेस ट्रेन का वजन जो होगा यार बहुत ज्यादा होता है ना, बहुत वजन होता है। तो इतनी भारी भरकम ट्रेन जब इतनी फास्ट स्पीड से जब वो जाती है तो आसपास का जो जमीन में क्या हो जाता है, वाइब्रेशन हो जाता है। तो वो वाइब्रेशन आप समझ सकते हो और वो महसूस भी कर सकते हो वहां पर अगर आप खड़े रहोगे तो। अगर आप वहां पे खड़े रहोगे तो आप महसूस कर सकते हो। तो सेम वही चीज होता है हमारे जमीन के अंदर जो लेयर्स होते हैं, क्रस्ट का, मेंटल का, कोर का, वो जो लेयर्स होते हैं, सेम चीज वहीं पे, वहां पे वही चीज हो रहा होगा। समझ में आ रहा है दोस्तों? तो वही चीज वहां पे भी हो रहा है, यानी कि सडन वाइब्रेशन क्रिएट होता है क्रस्ट के अंदर, लेयर के अंदर, जिसके वजह से एक वेव्स क्रिएट हो जाते हैं। एंड वेव्स जो है वो पास होते रहते हैं, ऊपर भी पास होंगे, साइड में भी पास होंगे, इधर भी पास होंगे, नीचे होंगे, एंड हर जगह से क्या होता है, वेव्स निकल के आता है और वो पूरा झटका दे देगा आपके जमीन को, एंड जमीन हिल जाएगी, तो उसके ऊपर जो भी चीज रहेगी वो भी हिल जाएगी, एंड डैमेज जो है हो जाता है, यानी एपिडेमिक हो जाता है। क्लियर है? क्लियर है दोस्तों? उम्मीद करता हूँ यार ये अर्थक्वेक क्या होता है ये तो बहुत ही बेसिक पांचवी छठवीं में भी पढ़ाया जाता है, यही चीज़ मैंने आपको आज बताई है, तो हर चीज़ आपको क्लियर हो गया होगा। लेकिन और भी डिटेल में पढ़ना है इसको, तो अर्थक्वेक के बारे में डिटेल में जाएंगे यहाँ पे। तो यहाँ पे जो मूवमेंट्स हो रहे हैं अंदर के इंटीरियर जो मूवमेंट्स हो रहे हैं, जिसकी वजह से tremendous pressure and tremendous tension develop हो रहा है। What do mean by tension? तनाव बोलते हैं हम लोग, तनाव हिंदी में। तो बहुत ज्यादा तनाव महसूस हो रहा है कहाँ पे? वेव्स के हिसाब से जो जमीन के लेयर्स है उसके अंदर, ठीक है। तो वो लेयर्स के अंदर तनाव क्रिएट हो रहा है अर्थ क्रस्ट के अंदर, एंड जो टेंशन जो होता है जब भी धीरे धीरे इंक्रीज होता रहता है, क्योंकि देखो अभी नॉर्मली आप इमेजिन करो कि समझ लो मैं एक जमीन का टुकड़ा ले रहा हूं पूरा अर्थ का, तो ऊपर जैसे मैंने बोला ऊपर का जो लेयर होता है वो क्या होता है, अर्थ का क्रस्ट होता है, छोटा सा पतला सा लेयर होता है, अर्थ का क्रस्ट होता है, लेकिन पतला सा बोलने के लिए होता है, लगभग 40-50 किलोमीटर का होता है। समझ में आ रहा है? ये आपने पढ़ा हुआ है ऑलरेडी एट में, थोड़ा सा याद दिला रहा हूं। उसके बाद आता है आपका एक मेंटल का लेयर, ये आपका क्रस्ट है, ठीक है। उसके बाद आता है आपका मेंटल का लेयर, ठीक है ना, क्या आता है, मेंटल का लेयर। और उसके बाद और गहराई में उतरोगे तो आता है उसके बाद कोर का लेयर, यानी कि मैं जमीन का लेयर मैंने टुकड़ा काट के रख दिया, ये पृथ्वी का टुकड़ा काट के रख दिया समझ लो, तो ये क्रस्ट है, ये मेंटल है, ये कोर है। समझ में आ रहा है? तो समझ लो कि जब भी यहाँ पे क्या हो रहा है, कुछ डिस्टर्बेंस हो रहा है, यहाँ पे कुछ डिस्टर्बेंस हो रहा है, और ऑब्वियसली होता ही रहेगा। इमेजिन करो पहाड़, पहाड़ इतना बड़ा चट्टान है, उसके अंदर कुछ ना कुछ तो डिस्टर्बेंस होता है ना, छोटे छोटे पत्थर तो टूट के गिरते ही रहते हैं ना हमेशा, लेकिन उससे पूरा पहाड़ टूट के गिर जाता है क्या? नहीं। तो सेम इसी प्रकार यहाँ के अंदर छोटे छोटे डिस्टर्बेंस होते रहते हैं, छोटे छोटे अंदर अंदर जो मूवमेंट्स है, इंटरनल एनर्जी के जो मूवमेंट्स है वो होते रहते हैं, कहीं ना कहीं क्रस्ट के अंदर भी होते होंगे, लेकिन एक लिमिट होता है उसका। क्या होता है? एक लिमिट होता है। और जैसे मैंने आपको बोला कि क्रस्ट के अंदर या फिर लेयर्स के अंदर टेंशन बना रहता है, टेंशन मतलब तनाव, तनाव मतलब खिंचाव होगा या फिर कॉम्प्रेशन होगा या फिर टेंशन होगा, पता है ना, मैंने आपको बताया था। टेंशन मतलब अगर इस तरफ से खिंचाव हो रहा है, यानी दोनों अपोजिट डायरेक्शन में खींच रहे हैं एक दूसरे को, तो टेंशन होता है। दोनों एक ही डायरेक्शन में दबा रहे हैं तो कॉम्प्रेशन होता है। ये फोर्सेस होते हैं ना, ठीक है, फोर्स अंदर लग रहा है तो टेंशन जब होता है उसके अंदर तो उसका एक लिमिट होता है। तो छोटा मोटा टेंशन जो रहेगा वो संभाल लेगा, ये डिस्टर्ब होने नहीं देगा, वेव्स को क्रिएट होने नहीं देगा, शॉक को, झटके को क्रिएट होने नहीं देगा। लेकिन वो जो तब टेंशन का जो लिमिट होता है, जब वो एक्सीड हो जाता है, यानी कि लिमिट उसने क्रॉस जब कर दिया, तो क्या हो जाएगा कि ये जो छोटे-छोटे थे वो बहुत ही ज्यादा बड़े हो जाएंगे, जिसके वजह से जो लेयर्स एक दूसरे के ऊपर थे वो कहीं ना कहीं क्या हो जाएंगे, मेरे हाथों को देखो कि ये जो लेयर्स थे दोस्तों क्या हो जाएंगे, कहीं ना कहीं कांप जाएंगे, यानी कि एक दूसरे से यहाँ पे कांप जाएंगे। एंड जब वो कांप जाएंगे तो सबसे जो टॉप पे लेयर था हमारा, ये अर्थ क्रस्ट का, जिसके ऊपर हमारे बिल्डिंग्स बने हुए हैं, पेड़ है, ठीक है ना, इंसान रहते हैं, तो ये भी कांप जाएंगे। और ऑब्वियसली जब बड़ी इमारतें रहेंगी, जो बड़ी बिल्डिंग रहेंगी, ऑब्वियसली वो गिर जाएंगे और हमें डैमेज पहुंचाएंगे और हमारे जान मान का नुकसान हो सकता है, यानी प्रॉपर्टी डैमेज भी होता है और इंसान लोग की भी डेथ हो जाती है बिकॉज ऑफ दिस. ये चीज आपको ध्यान में रखना है, क्लियर है? तो उम्मीद करता हूं कि यार ये चीज आपको समझ में आ गया होगा। और एक और चीज इंफॉर्मेशन पॉइंट ऑफ व्यू बोलूं कि अर्थक्वेक होता है, इसको मेजर करना, यानी हम कंट्रोल तो नहीं कर पाएंगे कि यार आने वाला है तो हमने रोक लिया, कर पाएंगे क्या? नेचुरल कैलामिटी हम जिंदगी में चाह के भी कंट्रोल नहीं कर सकते, क्योंकि हम नेचर के आगे कुछ भी नहीं है। हम कितना भी टेक्नोलॉजी बना ले, लेकिन नेचर का मुकाबला हम इंसान नहीं कर सकते, इतना तो सबसे पहली बात सब समझते हैं और साइंटिस्ट भी मानते हैं। लेकिन यहां पे हम इस चीज को मेजर कर सकते हैं कि ये कितना खतरनाक था या फिर कितना खतरनाक हो सकता है। तो हम उस चीज को मेजर कर सकते हैं, किसको? अर्थक्वेक को, एक डिवाइस से, एक मशीन है, एक डिवाइस है जिसका नाम है रिक्टर स्केल, ठीक है। तो रिक्टर स्केल जो है एक डिवाइस होता है जिसके हेल्प से हम लोग क्या कर सकते हैं, स्पेलिंग मैंने शायद गलत लिख दिया, रिक्टर, ठीक है ना, आप चेक कर लेना एक बार। तो रिक्टर स्केल होता है एक तरीके से एक डिवाइस होता है जिसके हेल्प से हम लोग उस अर्थक्वेक का, अर्थक्वेक का मैग्नीट्यूड, यानी कितना वैल्यू है उसका, मैग्नीट्यूड, इंटेंसिटी कितना है, कितना जोर से आ रहा है, वो हम पता लगा सकते हैं। तो बेसिकली क्या होता है, एक मशीन होता है, समझ लो इस प्रकार का, इस प्रकार का एक मशीन होता है ऐसा, और इसमें क्या लगा होता है पता है क्या, एक नीडल्स लगे होते हैं। नीडल मतलब एक सुई होता है ना, सुई, सुई लगा होता है, और यहाँ पे ऐसे ग्राफ होते हैं, यहाँ पे ऐसे ग्राफ होते हैं जिसमें ग्राफ पेपर लगे होते हैं। और ये जब नीडल जब टकराता है, क्योंकि ये मशीन जब सेटअप हुआ रहेगा, ये मशीन जब सेटअप हुआ रहेगा दोस्तों, समझ लो, एक मैं रफ फिगर बता रहा हूं, इसके लिए आपको ये मतलब अच्छे से मैं बना नहीं रहा जानबूझ के, क्योंकि बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, डायग्राम पूछता नहीं है, लेकिन लेकिन थोड़ा सा समझने की कोशिश करो कि समझ लो ये पूरा क्या है आपका एक सेटअप है, ये पूरा क्या है आपका सेटअप है, जिसमें ये जो मेन हिस्सा ये नीडल्स लगा हुआ है। एंड जैसे ये समझ लो भूकंप आता है तो ये वाइब्रेट करेगा, तो जैसे ये नीडल वाइब्रेट करेगा तो इसमें जो ग्राफ बनेगा वो कैसा होगा, ऐसे ऐसे ग्राफ जो है वाइब्रेट करेगा वो भी, तो ये ग्राफ जो है बनेगा because of this needles, needle भी वाइब्रेट करेगा ना उसके साथ में। तो अगर वाइब्रेट कर रहा है, समझ लो ये नीडल है, देखो बेस्ट एग्जाम्पल बताता हूँ, ये नीडल है आपका और मैं हिल रहा हूं, मतलब मैं अर्थक्वेक हूं ना, मैं अर्थक्वेक हूं, मैं नीडल हूं, नीडल मेरे हाथ में है, मैं पकड़ा हुआ हूं और मैं हिल रहा हूं, तो हिल रहा हूं तो देखो कैसे अपने आप ये हिल रहा है, ठीक है ना। तो ये जो है हिलेगा और इसमें क्या होता है, वैल्यूज होते हैं, तो जितना लंबा ये हिलेगा समझ जाना उतना खतरनाक अर्थक्वेक आया, क्योंकि ज्यादा हिल रहा है तभी तो ज्यादा लंबा ग्राफ बनेगा रिक्टर स्केल में, और बहुत ही छोटे छोटे अगर बन रहे हैं तो समझ जाना माइनर सा था, तो आपको एक बता दूं, यूजुअली कहा जाता है कि लगभग सिक्स सेवन एट के आसपास जब आता है रिक्टर स्केल के हिसाब से तो बहुत खतरनाक होता है भूकंप, लेकिन उससे कम आता है, तीन चार पांच में आता है तो यार इट इज लाइक नॉर्मल। तीन तीन में आया, दो तीन में आया तो it is like very normal, ठीक है। लेकिन पांच छह आया तो थोड़ा सा एवरेज है, लेकिन ऊपर गया उसके छह से सात के आसपास के ऊपर गया तो समझ जाना ये बहुत डेंजरस है और जिससे हम लोग का बहुत बड़ा खतरा और बहुत बड़ा नुकसान जो है वो हो सकता है। क्लियर है दोस्तों? तो उम्मीद करता हूं कि यार ये चीज भी आपको समझ में आ गया कैसे हम लोग मेजर करते हैं और क्या होता है। रिक्टर स्केल के हिसाब से मैंने आपको ये चीज एक्सप्लेन करने की पूरी पूरी कोशिश कर दी है। अब एक और चीज मुझे यहाँ पे बताना है, वो है दोस्तों अर्थक्वेक का मेन कॉज क्या है। तो कॉज तो ऑलरेडी बहुत सारी चीजें डिस्कस की है, लेकिन टॉपिक वाइज यहाँ पे मैं बताऊंगा आपको। तो हेडिंग डालता हूं एक, अर्थक्वेक का कॉज क्या है, ठीक है। थोड़ा सा इसको मैं रफ करता हूं, इसका काम नहीं है अभी, ठीक है। अब मैं लिखता हूं यहाँ पे कॉज, ठीक है ना, क्यों होता है अर्थक्वेक, कॉज क्या है, उसका क्या कारण है, अर्थक्वेक होने का कारण जो है वो क्या है, यहाँ पे थोड़ा सा हम लोग डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहला और मेन कारण जो होता है वो होता है दोस्तों यहाँ पे मूविंग ऑफ द प्लेट्स. अब प्लेट्स मतलब क्या होता है, मूविंग ऑफ प्लेट्स। तो जैसे मैंने आपको बताया था फर्स्ट लेक्चर में भी और आज भी मैंने जिक्र किया कि हमारे आ, इसके अंदर अर्थ के अंदर बहुत सारे लेयर्स होते हैं। तो वो लेयर्स को क्या बोलते हैं, इन शॉर्ट हम लोग प्लेट्स बोलते हैं, और उसको एक और नाम कहा जाता है टेक्टोनिक प्लेट्स। इसको कहते हैं हम लोग टेक्टोनिक प्लेट्स, जो कि एक तरीके से प्लेट्स होते हैं आपस में एक दूसरे के ऊपर रखे रहते हैं। जैसे हमारे घर में बर्तन होते हैं एक के ऊपर एक रखे रहते हैं ना, तो वैसे ये जो लेयर है हमारे जमीन के अंदर, पृथ्वी के अंदर, वो भी एक एक तरीके से प्लेट्स है ना, वो एक दूसरे के ऊपर रखे हुए हैं। क्रस्ट है, मेंटल है, कोर है, और उसके अंदर भी लेयर्स है। तो ये जो चीज है जब डिस्टर्बेंस हो जाती है, मूवमेंट आ जाती है, अंदर से कुछ भी मूवमेंट हो रही है, तो उसके वजह से क्या हो जाएगा, वेव्स क्रिएट हो जाएंगे, शॉक्स वेव शॉक वेव्स क्रिएट हो जाएंगे, जिसकी वजह से भूकंप, अर्थक्वेक आ सकता है। तो ये सबसे पहला कॉज था। दूसरा कॉज हम लोग क्या बोल सकते हैं कि जो हमारा प्लेट्स जो हो सकता है ना, वो हो सकता है आपस में ही कोलाइड कर जाए। कोलाइड मतलब टकराना, तो यानी कि समझ लो जो प्लेट्स थे आपस में ही टकरा रहे हैं। जैसे आपस में हमारे घर में बर्तन होते टकराते तो कैसे आवाज निकलता है, वेव्स क्रिएट होते हैं, झन करके आवाज निकलता है। वैसे ही यहाँ पे जब आपस के अंदर प्लेट्स जो होंगे जमीन के अंदर, जब वो टकरा जाएंगे यार, तो क्या हो जाएगा, वाइब्रेशन क्रिएट होगा, शॉक वेव्स क्रिएट होंगे, जिसकी वजह से भूकंप आ सकता है। तो ये था हमारा दूसरा रीजन। तीसरा रीजन की अगर मैं बात करूं यहाँ पे जो हो सकता है वो है दोस्तों यहाँ पे कि कभी कभी ऐसा होता है कि एक प्लेट जो होता है वो दूसरे प्लेट के नीचे से या फिर ऊपर से स्लाइड हो जाता है, यानी एक तरीके से घसड़ जाता है। समझ में आ रहा है हिंदी वर्ड देखो मुझको ज्यादा बोलने हिंदी अच्छे से आता नहीं है, लेकिन फिर भी मैं कोशिश कर रहा हूं। यानी कि एक प्लेट दूसरे प्लेट से घसड़ गया, घसड़ गया मतलब एक दूसरे के ऊपर से चला गया, ठीक है ना। एक घसड़ गया ये जो वर्ड है ये कितना सही हूं कितना गलत हूं मुझे नहीं मालूम, लेकिन फिर भी यार मैं बोलने की कोशिश कर रहा हूं, ठीक है। आप समझ गए होंगे, मेरा फीलिंग आपने समझ लिया होगा, <laughs> इतना तो मुझे मालूम है, ठीक है। तो यहाँ पे मैं वही चीज मैं बताने की कोशिश कर रहा हूं कि कभी कभी क्या होता है कि एक प्लेट जब स्लाइड हो जाता है किसके ऊपर से, दूसरे प्लेट, सेकंड प्लेट के ऊपर से या फिर नीचे से जब स्लाइड हो जाता है, घसड़ के निकल जाता है, तो वो भी क्या हो जाएगा, वाइब्रेशन क्रिएट हो जाएगा, शॉक वेव्स क्रिएट हो जाएगा, जिसकी वजह से अर्थक्वेक आ सकता है। और भी ऐसे बहुत सारे रीजंस होते हैं, और इसमें से एक और बहुत ही फेमस रीजन है, लेकिन ये बहुत रेयर होता है, जो कि है वॉल्केनिक इरप्शन। यानी कि अब आप बोलोगे कि सर वॉल्केनिक इरप्शन से भी अर्थक्वेक आ सकता है क्या? यस आ सकता है। देखो मैं अभी कनेक्ट करता हूं और एक स्टोरी भी बताता हूं आपको।
वॉल्केनिक इरप्शन मतलब क्या होता है, जमीन के अंदर जैसे कुछ प्लेट्यूस होते हैं, हिल्स होते हैं, पहाड़ जैसे होते हैं, उसमें जो मैग्मा होता है, जो लावा होता है, वो स्टोर्ड होता है, सेटल्ड होता है, आराम से आराम कर रहा हुआ है। लेकिन जब उसका टेम्परेचर बढ़ेगा तो प्रेशर भी बढ़ेगा। अब प्रेशर बढ़ेगा, जैसे मैंने कुकर का एग्जाम्पल दिया था, प्रेशर बढ़ेगा तो वो कुकर को फाड़ के निकल सकता है, इसीलिए तो कुकर के ऊपर सीटी लगाई जाती है ताकि प्रेशर निकाल दिया जाए। लेकिन वो पहाड़ों के प्रेशर निकालने के लिए कोई ऐसी सीटी है नहीं, तो वो जब लावा उसके अंदर प्रेजेंट है तो वो उसका जब प्रेशर बढ़ेगा तो वो पहाड़ को चीर फाड़ के बाहर निकलेगा। तो इतने मोटे चौड़े पहाड़ को, पूरा मिट्टी से भरा हुआ, पूरे पत्थरों से भरा हुआ जो पहाड़ है, उसको जब फाड़ के वो लावा जो है बाहर निकलेगा तो कितना ज्यादा झटका लगेगा, जमीन कांप जाएगी पूरी, पूरा पहाड़ कांप जाएगा। समझ में आ रहा है दोस्तों? यहाँ पे फीलिंग फीलिंग समझो दोस्तों, बहुत ही इंटेंशन से पढ़ा रहा हूँ एकदम शिद्दत से, ठीक है। तो वो पूरा कांप जाएगा एंड कांपेगा तो शॉक वेव्स क्रिएट होंगे, वाइब्रेशन क्रिएट होगा। तो जब वाइब्रेशन क्रिएट होगा तो ऑब्वियसली वॉल्केनिक इरप्शन तो हो ही रहा है, लावा तो निकल रहा है, लेकिन वो वाइब्रेशन की वजह से अर्थक्वेक भी साइमल्टेनियसली आ जाएगा। यानी कि कहीं वॉल्केनिक इरप्शन हुआ तो उसके वजह से पृथ्वी भी कांप गई, जमीन भी कांप गया, जिसकी वजह से कहीं पे अर्थक्वेक भी आ गया, यानी आसपास के रीजन में अर्थक्वेक भी आ गया। समझ में आया? तो वॉल्केनिक इरप्शन अगर होता है तो हो सकता है अर्थक्वेक भी आ जाए। एक और एक एग्जांपल कनेक्ट करता हूं, आपके सिलेबस का नहीं है लेकिन फिर भी आप, आपको एक्स्ट्रा नॉलेज देने की कोशिश कर रहा हूं कि कभी-कभी ऐसा भी होता है कि जब वॉल्केनिक इरप्शन होता है अर्थक्वेक भी आ जाता है, ठीक है ना, वॉल्केनिक इरप्शन हुआ, अर्थक्वेक भी आ जाता है, लेकिन उसके वजह से सुनामी भी आ जाती है। यार तीन तीन नेचुरल डिजास्टर एक दूसरे से कनेक्ट हो जाते हैं और यार इतनी तबाही मचा देते हैं। ठीक है, समझ में आ रहा है कि वॉल्केनिक इरप्शन हुआ जिसकी वजह से जमीन कांप गई, एंड जमीन कांप गई तो पानी जो उसके ऊपर होगा वो क्या करेगा, वेव्स बन जाएगा और सुनामी ला देगा। बेस्ट एग्जांपल होता है समंदर के अंदर, यानी कि जब भी कोई समंदर के अंदर का जो क्रस्ट होता है जिसको ओशियनिक क्रस्ट बोलते हैं, जब उसके अंदर कोई ज्वालामुखी फटता है, वॉल्केनिक इरप्शन होता है और उसका जो जमीन जो होता है ओशियनिक क्रस्ट जब कांप जाता है, उसकी जमीन जब कांप जाती है तो उसके ऊपर करोड़ों लीटर, करोड़ों के करोड़ों का करोड़ों लीटर जो पानी है समुंदर के अंदर वो भी कांप जाएंगे, तो वेव्स, लहर जो है वो क्रिएट होगी ऊंची ऊंची, तो वो क्या करेगा, सुनामी को ला देगा। बेस्ट एग्जांपल अपने 2004 में इंडियन ओशन में ऐसा हुआ था, जो हमको पता है ना हमारे इंडिया में एक ही बार सुनामी आया है साउथ में, ठीक है। कुछ कुछ चीजें तत्व मुझे पता नहीं है, इसके लिए एग्जैक्टली मैं नहीं बोल सकता क्योंकि मैंने थोड़ा कम स्टडी किया है इसके बारे में, लेकिन जहां तक मैंने सुना है और थोड़ा सा जो स्टडी किया है उसके हिसाब से मैंने सुना था कि कहीं ना कहीं एक वॉल्केनिक इरप्शन हुआ था वहां पे समुद्र के अंदर, इंडियन ओशन के अंदर आसपास, चेन्नई के, मतलब इंडियन ओशन के समझ लो श्रीलंका के आसपास। तो वो वॉल्केनिक इरप्शन जैसे ही हुआ तो वैसे ही उसके अंदर की जो ओशनिक क्रस्ट थी वो कांप गई, जिसकी वजह से समंदर जो है बहुत ज्यादा बड़े वेव्स को क्रिएट करके पूरा तबाही मचा दिया, सुनामी आ गई थी। और ये इसका असर इंडिया के जो चेन्नई वगैरह, चेन्नई नहीं बोलूंगा, क्या बोलते हैं इसको, साउथ साइड क्या बोलते हैं इसको, तमिलनाडु का जो पार्ट है, माफ करना, तमिलनाडु का नीचे वाला पार्ट, ठीक है ना, नीचे वाला जो पार्ट है जहां पे खत्म होता है ना हमारा नीचे का पार्ट इसका इंडिया का, तो वहां पे जो है थोड़ा बहुत डैमेज जो है देखने मिला था, ठीक है, जहां तक मुझे लगता है ये मैंने किया था। लेकिन आपको लोग को ज्यादा जानकारी चाहिए कि कैसे हुआ था, क्या हुआ था, तो आप गूगल कर सकते हो, you have the power, आप कुछ भी सर्च कर सकते हो, तो ये जरूर से सर्च कर लेना, ठीक है। बट ये जो चीज मैंने बताई ये हमारे सिलेबस में नहीं है, हमने एक्स्ट्रा चीज बताई है, क्लियर है। तो उम्मीद करता हूं कि आपको ये चीज भी बहुत ही अच्छे से समझ में आ गया होगा। तो दोस्तों यही था हमारा आज का लेक्चर, जिसमें मुझे आपको बताना था कि सडन मूवमेंट क्या होता है और सडन मूवमेंट का जो सबसे पहला जो टॉपिक है अर्थक्वेक और वॉल्केनिक इरप्शन, ये सब चीज मैंने कंबाइन में बता दिया, लेकिन अभी खत्म नहीं हुआ है। ये चीज मैं आपको बता दूं कि अर्थक्वेक का हमने ये कॉज वगैरह देख लिया, हर चीज डिस्कस कर लिया, कैसे नापते हैं रिक्टर स्केल वगैरह से हर चीज बता दिया। लेकिन अब ये जो अर्थक्वेक है ना, इसका एपिसेंटर भी होता है, फोकस होता है, कहां से निकलता है, और उसके अंदर से जो वेव्स निकलती है, जो अलग-अलग टाइप की जो वेव्स होती है, पी वेव्स होती है, सेकेंडरी वेव्स, प्राइमरी वेव्स, ऐसा बहुत सारे वेव्स होती है, तो वो क्या होती है, ये सभी चीज भी एक्सप्लेन करना बाकी है, लेकिन मैं आज नहीं करूंगा, इसको मैं करूंगा हमारे अगले लेक्चर में, जो कि होगा लेक्चर नंबर 4, ठीक है। तो चैप्टर बड़ा है, आराम आराम से करेंगे, मैं नहीं चाहता कि आप एक ही लेक्चर में सब कुछ पढ़ लो क्योंकि आप बोर हो जाओगे, तो आराम आराम से पढ़ेंगे लेकिन कंटिन्यू पढ़ेंगे, और इससे आपको एक आदत लगेगी कि आपको रोज पढ़ना है और रोज लेक्चर्स देखने हैं, ये आपको आदत लगेगी दोस्तों। तो ये आदत डलवाने के लिए हम छोटे-छोटे वीडियोस बनाते हैं ताकि आप बोर भी ना हो, कम टाइम में ज्यादा चीज पढ़ लो और बहुत ही अच्छा आप रिजल्ट और अच्छे से कंसेप्चुअल नॉलेज को क्लियर कर पाओ, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही। कैसा लगा है हमारा ये आज का lecture video दोस्तों, प्लीज हमें कमेंट करके बताइएगा, अपनी राय और सजेशन जरूर से दीजिएगा। वीडियो अगर पसंद आए दोस्तों तो प्लीज वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर जरूर से कर देना अपने सारे फ्रेंड्स एंड रिलेटिव्स जितने भी होंगे यार, फटाफट से शेयर कर दो। एंड अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना, साथ में एक बेल आइकन होता है उसको भी प्रेस कर देना ताकि फ्यूचर में हम कोई भी वीडियोस को अगर अपलोड करते हैं तो आप लोग को नोटिफिकेशन मिलती रहेगी, ठीक है फ्रेंड्स। तो मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में, ये वीडियो देखने के लिए thank you and good bye.